पंजाब के किसानों कारोप है कि केंदे सरकार MSP से पीछे हटना चाहती है और इस वक्त हमाई साथ बलबीर सिंग राज़ेवाल जी है सर क्या लगता है आपको क्यूं सरकार इस तरीके की नीते अपना रही है और MSP से हाथ खड़े कर रही है एक्चुली ये जो मुधी सरकार है ये तो कॉर्परेट्स की सरकार है अब बदकिस्मती है इस देश की के ऐसे आदमी कभजा हो गया सत्ता पे जो जिसको किसान की बिलकुल कोई चिंता नहीं सिर्फ जुमले बाज हैं और वो पता नहीं क्या क्या करेंगे अगर ये MSP खत्म हो जाती है तो कम अज कम पंजाब और रहराना दो स्टेट्स के किसान तो बरबाद होंगे सिर्फ किसान बरबाद नहीं होंगे उनके साथ टोटल बाजार डूब जाएगा क्योंकि जो हम पैदा करते हैं ये शोशल सेक्यूरिटी है समाज की इसके बिकने के बाद वो पैसे हम मार्किट में जाते हैं मार्किट तबाह हो जाएगी इससे तो समझना चाहिए मोधी सरक सरकार को कि अगर वो ऐसा ये स्विसाइडल कदम फिर भी उठाना चाहते हैं तो फेस करेंगे लोग एजिटेशन करेंगे दूसी तरफ स्टॉक लिमिट की भी बात की जारी अगर स्टॉक लिमिट कर दिया जाता है तो पंजाब पे कितना असर पड़ेगा इसका कुछ भी क खाने के लिए रखके बखाया ये मार्किट में बेजते हैं तो 65 लाग टन गेंगे जाएगी कि कोई बरदाश्ट नहीं करेगा यहां लोग सरकों पर आ जाएंगे और सरकार को सोचना पड़ेगा दूसरी तरफ कहीं न कहीं शांता कुमार कमेटी की रिपोर्ट को लेकर भी चरचा हैं कि जिस तरीके से उन्होंने जिक्र किया था ओपन मार्किट में जो है किसान अपनी फसल को बेज सकते हैं क्या किसान त्यार है इस चीज़ के यह तो उस स्टेट की बात हो सकते हैं जहा पन्जाब और हियाना की किसानों की है और अगर यहां यह जो करते हैं को चाला को करते हैं मैंस बी वेड्रा करते हैं तो यहां कोई टॉलरित नहीं करेंगा और टोडल एकॉनमी जो है पन्जाब की और हियाना की शैट्र कर जाए जैना Von קर्त जो किसान वह सुत्सीं कोड पी दरसल यह है हर कोई अपने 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 यह समझता है कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूं कई लोग हाफ कुक्ट बात लेकर कोड में चले जाते हैं लेकिन बाकी लोगों के लिए मुसीबत खड़ी कर देते हैं तो मुझे नहीं पता किस ने किस हसाब से केस लिया है और मुझ कुछ जो है किसान की तरफ से किया जाएगा चौबीस तारीक को पंजाब के किसान जिले से यहां इकठा होंगे पचीस की ग्राउन में और प्रोटेस्ट रैली करके गवर्णर के तरूप प्राइम मिनिस्टर को मेमरेनम देंगे और एक मेमरेनम जो स्टेट की डिमांड्स ह हैं वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर को भी देंगे सर अभी जिस तरीके से कहा जाता है कि 23 फलुक जो 23 फसल है उनका MSP ते है और पांस से छे फसलुका ही जो है अभी MSP सरकार दे रही हैं कितना जो है किसान चाहता है कि MSP बड़े और कितनी फसलुका और चाहता है कि MSP दी किसान से जो मर्जी पैदा कर वालो वो कर देगा जो इंपर्ट करते हैं वो यहां यही पैदा कर देगा लेकर सरकार की नियत साफ चाहिए वो जो भी चाहती है किसान वो इपायदने का परवंद करें किसान कितनी मांग करता है वो तो उसकी कॉस्ट प्रोडक्शन पे है उस पे कुछ मनाफ़ा होगा वो तो अलग अलग है हर फसल की लेकिन सरकार जितनी देर तक उसकी खरीद का प्रबंद नहीं करती तो मार्किट में वो पेटे जाता है इसलिए वो डाइवर्सिफाई नहीं क को फाइदा होगा और इसका बड़ा विप्रीत असर जो है किसानों पर पड़ेगा कैमरामें शरत की साथ सुराज एक्सप्रेस के लिए चंडिगट से इशा ठाकुर